Hello students, study medium channel में आपका स्वागत है। जो लोग BSc nursing and paramedical entrance exam का तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें पिछले 10 सालों के सारे क्वेश्चंस को कलेक्ट किया गया जो आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इतना अगर कर ले तो इससे बाहर नहीं पूछेगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए, और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
पहला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है। तो ट्रांसफार्मर का जो उपयोग होता है ओनली एसी करंट में होता है, ठीक है। डीसी में कभी भी ट्रांसफार्मर का यूज नहीं होता। ओके, तो तीन तार प्रत्येक का जो वैल्यू है टू ओम है का प्रतिरोध वाले, यदि इन तीनों को सीरीज में जोड़ा जाए तो जो इक्विवेलेंट प्रतिरोध होगा वो कितना होगा, तो वो हो जाएगा सिक्स ओम। जब सीरीज में जोड़ा जाता है तो डायरेक्टली वो ऐड हो जाते हैं, ठीक है, इसका इक्विवेलेंट हो जाएगा सिक्स ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सोडा वाटर की बोतल को गर्दन से पकड़कर तेज़ी से ऊर्ध्ववृत्त में झुलाया जाए तो बुलबुले इकट्ठे हो जाएंगे। तो सोडा वाटर को अगर हिलाओगे तो उसमें जितने भी बुलबुले होंगे वो गर्दन के निकट इकट्ठे हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से कैपेसिटर ऊर्जा रखता है। तो कैपेसिटर किस प्रकार की ऊर्जा रखती है, विद्युत स्थैतिक क्षेत्र में वो अपने ऊर्जा को रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से चलती बस में अचानक रुकने से सवारी आगे की ओर झुक जाता है, ये होता है अपने जड़त्व को मेंटेन रखने के कारण। ओके, और इसको किसने प्रतिपादित किया था, गैलीलियो ने। नेक्स्ट क्वेश्चन से सूर्य में ऊर्जा का उत्पन्न होता है तो वो ऊष्मा नाभिकीय प्रक्रिया द्वारा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से एम्पियर जो माप होता है ये इस्तेमाल किया जाता है बिजली में। नेक्स्ट है पतली फिल्म के रंग जिसके कारण होते हैं वो होते हैं प्रकाश के व्यतिकरण। ओके, पतली फिल्म का जो कलर होता है वो प्रकाश के व्यतिकरण गुण की वजह से हो पाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से ध्रुवण प्रक्रिया अभिलक्षण है, तो ये जो ध्रुवण प्रक्रिया है ये प्रकाश तरंग का अभिलक्षण है। नेक्स्ट है बॉल पेन काम करता है, तो बॉल पेन जो है ना वो किस प्रक्रिया द्वारा काम करता है, केशिकत्व एवं पृष्ठीय तनाव, ठीक है, ये दो कारणों की वजह से बॉल पेन काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ध्वनि के स्तर की माप को क्या कहा जाता है, तो उसको डेसिबल कहा जाता है। ओके, डीबी इसका निर्देशांक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आदर्श एमीटर का जो प्रतिरोध होता है वो कितना होता है, अगर आइडियल एमीटर देखा जाए तो उसका प्रतिरोध जीरो होगा, zero ohm. Okay, next question से हरा बल्ब लगे हुए कमरे में लाल कपड़ा क्या दिखाई देगा, तो वो काला दिखाई देगा, क्योंकि जब भी किसी भी कलर को देखने के लिए हमें सात रंगों वाली प्रकाश की जरूरत पड़ती है जो कि सूर्य की प्रकाश होती है। उसके अलावा हम लोग कोई एक रंग के प्रकाश में कोई भी वस्तु को देखेंगे तो वो काला ही दिखाई देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से एक्स किरणों के निर्माण में बौछार की गई थी, तो एक्स किरणों के निर्माण में इलेक्ट्रॉन की बौछार की गई थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से बर्नौली का जो प्रमेय है वो प्रयुक्त होता है द्रव्यों के बहाव के लिए, ठीक है, द्रव्यों के बहाव के लिए बर्नौली का जो थ्योरम है वो यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है, ये पूछा गया है। तो डॉपलर प्रभाव जो होते हैं वो साउंड ध्वनि से संबंधित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से ऊनी कपड़े सूती वस्त्रों की अपेक्षा गर्म हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि वे ताप के अच्छे रोधक होते हैं। रोधक मीन्स आपके शरीर के अंदर जो टेम्परेचर होता है उसको बाहर जाने नहीं देते, इस वजह से वो जल्दी गर्म हो जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है वस्तुएं दिखाई देती है क्योंकि उन पर से जो प्रकाश होती है वो आँखों की ओर परावर्तित होती है। ऐसा नहीं कि हमारी आँखों से कोई प्रकाश जाती तब जाके कोई वस्तु दिखाई देती है, ऐसा नहीं है। उस वस्तु से प्रकाश हमारी आँखों की ओर आती है, ठीक है, तब जाके हम उसको देख पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आमीटर का प्रतिरोध शंट के प्रतिरोध की अपेक्षा कम होता है, ठीक है, आमीटर का जो प्रतिरोध होता है वह शंट की अपेक्षा कम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जड़त्व आघूर्ण एवं कोणीय त्वरण का गुणनफल क्या होता है? तो जो जड़त्व आघूर्ण होते हैं और कोणीय त्वरण होते हैं उसका गुणनफल टॉर्क कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक होता है? तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा का मात्रक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से एक अवतल दर्पण की वक्रता केंद्र से जाने वाली किरण के लिए आपतित कोण कितना होगा? तो हमेशा वो जीरो डिग्री हो जाएगा, ठीक है, आपतित कोण हमेशा जीरो डिग्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से उष्मा विकिरणों की वेग गति होती है, तो जो उष्मा विकिरण होती है उसकी वेग की जो गति होती है वो प्रकाश के बराबर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से हाइड्रोजन से भरे रबड़ का गुब्बारा वायु के ऊपर जाकर फट जाता है, क्यों? क्योंकि वायु दाब घट जाती है, इस वजह से ऊपर जाके वो फट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से मानव कान सुरक्षित रूप से सहन कर सकता है, तो 120 डेसिबल तक वो सहन कर सकता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से रॉकेट इंजन और जेट इंजन में भिन्नता का कारण क्या है? कारण यह है कि उनमें कार्य सिद्धांत पूर्णतः भिन्न होते हैं। रॉकेट इंजन और जेट इंजन में जो काम करने की क्षमता होती है, जो प्रोसेस होती है, वो टोटली डिफरेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? रॉन्टजन ने एक्सरे का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है तड़ित की चमक गर्जन सुनाई देने से पहले दिखाई दे देती है, इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि प्रकाश की जो गति होती है वो ध्वनि की गति से अधिक होती है, इसलिए प्रकाश पहले पहुंच जाती है हम तक और ध्वनि बाद में आती है, उसके वेग के अकॉर्डिंग ऐसा होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुक्त रूप से निलंबित चुंबकीय सुई किस दिशा में लटकी हुई रहती है? अगर आप एक चुंबकीय सुई को धागे के साथ ऐसे आप लटका दोगे मुक्त रूप से, तो वो हमेशा नॉर्थ और साउथ शो करेगी, ठीक है, नॉर्थ और साउथ शो करेगा हमेशा, कभी ईस्ट वेस्ट नहीं करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैनोमीटर से क्या मापा जाता है? तो मैनोमीटर से गैसों का दाब मापा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वाधिक ऊष्मा का चालक धातु कौन सी होती है? वो चांदी होती है और इसका वायर इसलिए नहीं बनाया जाता क्योंकि ये महंगा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से पौधे के प्रकाश की ओर झुकने की क्रिया को क्या कहते हैं? अगर कोई पौधा प्रकाश की ओर झुक रहा है तो उसे प्रकाशानुवर्तन बोला जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है, तो रेक्टिफायर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से स्थिर पानी में मिट्टी का तेल डालने पर मच्छर कम हो जाते हैं, इसका रीज़न क्या है? क्योंकि वहाँ पर जो सरफेस टेंशन होता है वो कम हो जाती है और मच्छरों के जो लार्वा होता है वो पानी में डूब जाता है और नए मच्छर नहीं बन पाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है मृग तृष्णा बनने का कारण क्या है? मृग तृष्णा एक भूल भुलैया होता है और ये बनने का कारण होता है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। जब आप रेगिस्तान में रहोगे ना तो आपको सामने दिखेगी एक नदी यहाँ से, ठीक है, जब आप यहाँ पहुँचोगे तो वो नदी आपको यहाँ नहीं, फिर आपको यहाँ दिखेगी, जब फिर आप यहाँ पहुँचोगे तो फिर नदी वो आगे बढ़ती जाएगी। ये एक भ्रम होता है और ये होता है प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन से। नेक्स्ट क्वेश्चन से प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है, तो प्रकाश का जो रंग होता है वो निश्चित किया जाता है उसकी तरंग दैर्ध्य द्वारा, ठीक है। प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना होता है और सातों रंग का अलग अलग तरंग दैर्ध्य होता है और इस वजह से प्रकाश में सातों रंग को हम लोग डिवाइड करके देख सकते हैं और ये स्पेक्ट्रम की वजह से हम लोग कर पाते हैं और आप इंद्रधनुष में भी इसको देख सकते हो अलग अलग, क्योंकि तरंग दैर्ध्य अलग अलग होती है। नेक्स्ट है स्पेक्ट्रम में सबसे ऊपर कौन सा रंग होता है? सबसे ऊपर लाल होती है क्योंकि इसकी तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से ऑप्टिकल फाइबर बना हुआ होता है, तो ये रेशम एवं कांच के मिश्रण से ऑप्टिकल फाइबर बनी हुई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने दिया था? तो न्यूटन ने दिया था। वो बड़ी वाली जो जी है, जो M one M two by R square थी, वो वाली न्यूटन ने दी थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से शीशे में प्रकाश का वेग कितना होता है? तो शीशा में प्रकाश का वेग two into ten to the power eight metre per second होती है।
वीडियो यहीं तक है, अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड का शेयर कर दीजिएगा और सारे पार्ट देखना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.